अक्सर आप लोगों ने घरों में ये कहते सुना होगा कि मेरी तो सर की नसे फटे जा रही है, मेरा सर फटे जा रहा है, जब सर दर्द करता है तो आप लोग ये common term कहते ही सुनाई देते हैं लेकिन एक्चुली ये scientific ये technical term में इसे क्या कहते हो इसको कहते हो आप brain hemorrhage एक्चुली ये scientific तरीके से दो परकार से divide होता है, एक होता है seismic stroke और एक होता है hemorrhage stroke जो seismic stroke होता है उसमें जो दिमाग के अंदर जितनी भी खून की नसे हैं उनमें खून बहना रुक जाता है, यानि कि blood clot हो जाता है, खून का थक्का जम जाता है और दूसरा होता है hemorrhage stroke जिसमें खून जो है नसों से बाहर निकल जाता है, जिसमें आप कहते हैं कि नसे फट गई हो यूँ परकार से कह सकते हैं इस condition में जर्णली किसी person को अगर ये हो तो उसको लकवा यानिकी paralysis जैसी condition जो है उसके अंदर आती है, बोड़ी के अंदर यही चेंज आते हैं actually brain hemorrhage के जो condition है या hemorrhage stroke जब आता है तो उसमें ही सरदर्द होता है या अचानक आखें जो है न वो काम करना बंद कर देती है, धुंदला दिखाई देने लग जाएगा, बोलने में बड़ी दिक्कत महसूस होगी, चक्कर आने लग जाएगा, हाथ पैर सुन से हो ये brain hemorrhage का एक collection होता है, जिसमें रक्त स्त्राव होने लग जाता है, इसी को या आप लो proper brain hemorrhage के नाम से जाना करते हैं, ठीक है दोस्तो?